Welcome back, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। तो आज होने वाली एक रेसिपी वीडियो जिसके लिए बहुत लोगों ने डिमांड किया था मेरे लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन में। लास्ट वीडियो मैंने अपलोड की थी pure vegetarian diet plan for fat loss, और उसके कमेंट सेक्शन में बहुत लोगों ने डिमांड किया था कि हमें soya chunks fried rice की रेसिपी वीडियो चाहिए। So finally here it is. और ये रेसिपी बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें हम लोग कोई भी तरीके का ऑयल नहीं यूज़ करने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और कम टाइम में बन जाती है। और इनकेस अगर आपको कुकिंग बिल्कुल भी नहीं आती है, आपको बस एक ही चीज़ करना है, इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड देखना है, आपको समझ जाएगा कि soya chunks fried rice बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फिर बिना कोई देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Let's get started. तो सबसे पहले आपको लेना है सिक्सटी ग्राम्स ऑफ अनकुक्ड यानी कि रॉ Brown Rice, और उसके बाद fifty grams of raw soya chunks. और मैं soya chunks कौन से यूज़ कर रहा हूँ ये जानना है तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पता चल जाएगा। इसके बाद इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और इसको पाँच से आठ मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। पाँच से आठ मिनट के बाद इसके अंदर का जो पानी है वो अच्छे से ड्रेन कर लेना है। उसके बाद इसमें डालना है आपके मनपसंद के वेजिटेबल्स। मैं यहाँ पे ग्रीन बीन्स और कैरेट का यूज़ कर रहा हूँ, आपके घर पे जो भी वेजिटेबल्स है आप लोग यूज़ कर सकते हो। अभी डालना है थोड़ा सा सॉल्ट टेस्ट के लिए, half teaspoon red chilli powder और उसके साथ में हाफ टेबल स्पून चिंग्स का fried rice मसाला। और ये मसाला यूज़ करने से इतना कोई ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं आएगा आपके कैलोरीज में, थोड़ा बहुत आप लोग टेस्ट के लिए यूज़ कर सकते हो। तो जो मैं मसाला यूज़ कर रहा हूँ आप लोग वो स्क्रीन पे देख सकते हो, आपके आसपास के मार्केट में कहीं पे भी आपको मिल जाएगा। बस लास्ट में इसके अंदर एक गिलास पानी डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चलिए अब इसे कुक कर लेते हैं। इसको कुक करने के लिए हमें लो फ्लेम पे इसको लिड से कवर करके लगभग आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से कुक करना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए। आठ से दस मिनट के बाद आप लोग देख सकते हो आपका fried rice एकदम रेडी हो चुका है, जिसमें आपको कुछ भी चीज़ें फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। बस इसको अभी एक प्लेट में सर्व कर लेना और एंजॉय करना। ये fried rice जो रेस्टोरेंट में अनहेल्दी fried rice मिलता है उससे कई ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है, तो मेक श्योर आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। सबसे पहले तो thank you so much यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। I hope आप लोग के साथ जो मैंने रेसिपी शेयर की आप लोगों को पसंद आई रहेगी। और ये एक perfect post workout meal option है प्योर वेजिटेरियंस के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान है और कम टाइम में बन जाता है और साथ में टेस्टी भी है। चीज़ अगर टेस्टी हो तो आप बहुत टाइम तक खा सकते हो, वरना एक दो बार खा के मज़ा नहीं आता है। तो मेक श्योर आप लोग भी ज़रूर ट्राई करोगे और जब भी ट्राई करोगे मुझे इंस्टाग्राम पर स्टोरी डाल के टैग करना भूलना नहीं। आईडी है आपके स्क्रीन के सामने, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके ज़रूर फॉलो कर लेना। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करते हुए जाना। चैनल पे नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना ताकि जब भी वीडियो मैं पोस्ट करूँ आप लोग मिस ना करो। आप लोग से मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान देना। बाय बाय, टेक केयर।